मालविका उसे बताती है कि उसे अनुज और जीके की जरूरत है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसे चाहिए। पहले यह देखा गया था कि वनराज अनुज से सब कुछ छीनना चाहता है और उसी का मालिक होना चाहता है। अभी तक वनराज छोटे कदम उठा रहा था, लेकिन अनुज से चेतावनी मिलने के बाद वह और भी गंभीर हो जाता है। वनराज ने ऊंची उड़ान भरने का फैसला किया क्योंकि अब तक वह छोटे कदम उठा रहा था। वनराज अपना चश्मा पहनता है और वह एके को एक नए उग्र चेहरे से देखता है। वनराज एके टेक्सटाइल्स का चेहरा बनना चाहता है और हर चीज का मालिकाना हक हासिल करना चाहता है। और वह चलने लगता है जब काव्या आती है और उसे चकमा देती है। काव्या वनराज से उसके कदमों को देखने के लिए कहती है। काव्या का एक पानी का छींटा वनराज का गॉगल फर्श पर गिरा देता है और गिलास बाहर आ जाता है। मालविका और वनराज अपना नया कार्यालय खोजने के लिए मुंबई की ओर भागते हैं। वनराज को पूरा भरोसा है कि वह अपनी योजनाओं में सफल होगा। हालांकि, जिस क्षण अंतिम निर्णय लेने की बात आती है, मालविका वास्तव में पीछे हट जाती है। और यह सचमुच वनराज के मूड को बंद कर देता है। विफल होने के लिए वनराज की बड़ी योजना। मालविका को अपने पक्ष में करने की वनराज की बड़ी योजना बहुत ही पेचीदा तरीके से विफल हो रही है। मालविका एक बड़ा कदम उठाती है जब वह वनराज को बताती है कि उसे अपने जीवन में हमेशा अनुज, जीके और anupama की आवश्यकता होगी। वहीं मालविका के एक कदम ने वनराज की कुटिल चाल का उल्टा असर किया है।